इंसान काफी समय से space पर नजर रखे हुए है। space की हर एक्टिविटी पर space एजेंसीज नजर रखती हैं। इसकी वजह से space से धरती का कनेक्शन, अगर space में कुछ भी होता है तो उसका असर धरती पर भी नजर आता है। हमारे antariksh में तमाम ऐसे रहस्य दफन हैं जिन्हें जानकर हर इंसान चौंक जाएगा। समय समय पर वैज्ञानिकों के द्वारा इस तरह के रहस्यों से पर्दा उठाया भी जाता रहता है। आज हम इस वीडियो की मदद से कुछ ऐसे ही रहस्यों के बारे में बताने जा रहे हैं, तो चलिए जानते हैं antariksh के उन रहस्यों के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नंबर 1, हम में से बहुत से लोगों को यही लगता है कि antariksh और आकाश एक ही है, बल्कि ऐसा नहीं है। antariksh एक ऐसी जगह है जहां पर हवा नहीं है, परंतु आकाश में हवा पाई जाती है। एक निश्चित ऊंचाई के बाद आकाश, गगन या नभ समाप्त हो जाता है, तब antariksh की शुरुआत होती है। नंबर 2, antariksh एक वैक्यूम है जहां पर आप ध्वनि नहीं सुन सकते हैं। आपको ध्वनि को सुनने के लिए किसी माध्यम का सहारा लेना पड़ेगा। नंबर 3, antariksh में सभी ग्रह, उपग्रह, तारे, उल्कापिंड, गैलेक्सी, ब्लैक होल उपस्थित हैं। दो ग्रहों या दो तारों के मध्य जो स्थान मौजूद है उसमें धूल के कण और गैसों की मौजूदगी होती है। नंबर 4, antariksh में खतरनाक रेडिएशन का जाल मौजूद है जिनमें infrared ray, ultraviolet, X ray, gamma ray और कॉस्मिक रे आदि शामिल हैं। नंबर 5, antariksh में वायु नहीं है और ऑक्सीजन भी नहीं है। यही कारण है कि यहाँ अंधेरा रहता है। सूर्य जैसे तेज तारों के कारण ही प्रकाश रहता है, तो वहां भी सिर्फ ग्रहों पर। नंबर 6, antariksh की माप प्रकाश वर्ष के माध्यम से की जाती है। नंबर 7, antariksh के साइज के बारे में बता पाना मुश्किल है क्योंकि ये अनादि और अनंत है। नंबर 8, हमारी धरती के पास की बात करें तो हमारे antariksh के मुख्यतः 4 भाग होते हैं: geo space, interplanetary space, interstellar और इंटरगैलेक्टिक। नंबर 9, antariksh में सभी ग्रह, उपग्रह, नक्षत्र, उल्कापिंड, गैलेक्सी, मैग्नेटिक फील्ड और ब्लैक होल मौजूद हैं। दो ग्रहों या दो तारों के बीच जो space है उसमें धूल के कण और गैसें मौजूद हैं। नंबर 10, antariksh में लाखों गैलेक्सियां हैं जिसमें लाखों सूर्य, तारे, चंद्रमा, धरती, ग्रह, उपग्रह, उल्का और ब्लैक होल हैं। वैज्ञानिकों ने हमारी गैलेक्सी में असंख्य तारामंडल ढूंढे हैं। हमारी गैलेक्सी का नाम है मिल्की वे, जिसमें हम धरती पर रहते हैं। माना जाता है कि इस गैलेक्सी में धरती जैसे ग्रहों पर जीवन हो सकता है, जहां पर मनुष्य से भी कई गुना ज्यादा बुद्धिमान मनुष्य रहते हों। antariksh में अब तक 800 से ज्यादा गैलेक्सी ढूंढी जा चुकी हैं। वैज्ञानिक कहते हैं कि लगभग 19 अरब गैलेक्सियां हो सकती हैं। नंबर 11, हमारे सौरमंडल में स्थित शुक्र व बुध दो ऐसे ग्रह हैं जिसके पास प्राकृतिक उपग्रह नहीं है। antariksh में 3 तरह का ब्रह्मांड पाए जाते हैं, स्पाइरल, एलिप्टिकल और इरेगुलर। नंबर 12, antariksh वास्तव में पूरी तरह से शांत है क्योंकि वायुमंडल की कमी है। साथ ही antariksh बहुत ही लचीला है। समय की शुरुआत से वो अपने आप में विस्तृत होते जा रहा है। नंबर 13, antariksh में अनगिनत तारे हैं जिसे आज तक नहीं गिना जा सका है। कुछ तारे तो हमेशा के लिए विलुप्त हो गए हैं या फिर अचानक से दिखाई देना बंद कर चुके हैं। नंबर 14, antariksh से यदि हम सूर्य को देखते हैं तब वो सफेद रंग का दिखाई पड़ता है और सौरमंडल में मौजूद सूर्य सबसे विशाल ग्रह है। नंबर 15, अधिकतर antariksh यात्री space में जाकर 3 इंच लंबे हो जाते हैं, क्योंकि antariksh में गुरुत्वाकर्षण कम होने से इंसान के रीढ़ की हड्डी पृथ्वी पर होने वाले खिंचाव बल से मुक्त हो जाती है, जिससे उसकी हाइट लगभग 3 इंच तक बढ़ जाती है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही रोचक और मजेदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।